ठीक है तो बच्चे आते रहेंगे, मैं इतने स्टार्ट कर रहा हूँ पर। सो फ़र्स्ट पार्ट के लिए आप लोग देख सकते हो कि जो है y square minus two y equals x plus three लिख देंगे। अब देखो इसमें क्योंकि वाई स्क्वायर है तो इसलिए इसका कोफिशिएंट माइनस टू है तो हम इसे कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड से वो बनाएँगे। सो, क्या करेंगे? माइनस टू का हाफ़ कितना? Minus one so minus one का स्क्वायर तो वन ही होता है। सो वन ऐड कर देंगे वन सब्ट्रैक्ट कर देंगे। ये इक्वल आ जाएगा एक्स प्लस थ्री के। सो दिस इम्प्लाइज यहाँ से हम लिख सकते हैं इसे y माइनस वन का होल स्क्वायर क्योंकि यहाँ पे माइनस है। अब ये माइनस वन जब इधर जाएगा तो प्लस वन हो जाएगा तो इक्वल आ जाएगा x प्लस फोर के। तो ये तो बहुत आसान हो गया हमारे लिए, है ना? तो हमारे यहाँ पे वर्टेक्स कितना हो गया? यहाँ पर हमारा वर्टेक्स हो गया। जब हमने x प्लस फोर को ज़ीरो से इक्वेट करा तो x के लिए कितनी आ गई? माइनस फोर। सो ये काम आप रफ में कर लेना, इस काम को आप रफ में कर लेना, डायरेक्ट वर्टेक्स ही बता देता हूँ मैं। सो वर्टेक्स इक्वल आ जाएगा किसके? वर्टेक्स इक्वल आ जाएगा माइनस फोर कॉमा वन के। वर्टेक्स इक्वल आ जाएगा माइनस फोर कॉमा वन के। एंड बच्चे लोग आ नहीं रहे यार। तो ठीक है फिर यहाँ तक वर्टेक्स तक तो मैंने निकाल लिया था, अब पायल आ गई है, अब आगे बढ़ जाते हैं, बाकियों का वेट कर रहे हैं, आ जाए तो फिर आगे बढ़ेंगे। चलो तो इसमें आगे जो है ग्राफ बनाना है बस। तो देखो y चाहे कुछ भी, ये हिस्सा हमेशा पॉजिटिव, चेक करो ना, ये चाहे कुछ भी, ये हिस्सा हमेशा पॉजिटिव, तो ये हिस्सा कौन सा है? एक्स वाला हिस्सा। तो एक्स पॉजिटिव राइट साइड में होता है, तो पहले वर्टेक्स पे पहुँच जाओ, फिर राइट साइड ओपन कर देना। सो वर्टेक्स क्या है? Minus four comma one, x की वैल्यू माइनस फोर, वाई की वैल्यू वन, यहाँ कहीं होगी। एक्स की वैल्यू माइनस फोर, वाई की वैल्यू वन, यहाँ कहीं होगी, ठीक है। अब यहाँ से राइट साइड में ओपन कर देना, तो ये हो गया हमारा। सो फ़र्स्ट ऐसी मैं क्या नाम है, प्रिया और पायल बेटा आप लोगों ने करे क्या ये तीनों क्वेश्चंस सोल्व करे थे?
यस सर
चलो तो इन तीनों क्वेश्चंस में आपका पहला क्वेश्चन का आंसर यही आया है जो मैंने लिखा है, वर्टेक्स यही आएगा। अच्छा आप
minus four comma minus one आया था।
plus four comma
Minus one
plus four comma minus one कैसे आएगा बेटा, चेक करो जरा।
minus four comma minus one आया था।
माइनस फोर कॉमा, तो बेटा कैलकुलेशन एरर कर दिया ना। देखो यहाँ पर तो माइनस टू वाई है, ये प्लस का टू वाई जब यहाँ जाएगा तो माइनस का टू वाई बनेगा ना, तो ये तो वाई माइनस वन का होल स्क्वायर बनेगा, है ना। ये वाई माइनस वन का होल स्क्वायर बनेगा, तो इसलिए वर्टेक्स क्या आएगा, माइनस फोर कॉमा वन।
यस
पहले आपका यही आया था बेटा या कुछ और आया था?
पहला आपका यही आया था बेटा, क्या आया था बता दो फटाफट। सेकंड पार्ट तो आसान है, चलो तो मुझे फिर सेकंड का आंसर बताओ फटाफट। सेकंड का वर्टेक्स कितना आया? सेकंड का वर्टेक्स कितना आया? Vertex
Zero comma five by three.
ये बहुत ही आसान था, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन था। सो इसको तो आपने यहाँ से सीधा लिख दिया होगा, zero comma five by three बता रहे हो आप वर्टेक्स। और ग्राफ कैसा बनेगा, इसकी ओपनिंग बता दो, राइट साइड में जाएगी, लेफ्ट साइड में, upward downward. Opening right side, left side, upward downward, upward.
Upward.
चलो तो पहले वर्टेक्स पे पहुंच रहे हैं, मैं बिल्कुल प्रिया का सही मानते हुए चल रहा हूँ। ये हमारा पॉइंट आ गया, आ, ये नहीं, एक्चुअल में ये पॉइंट नहीं आएगा, एक्स के लिए जीरो, वाई के लिए फाइव बाई थ्री, तो यहाँ कहीं आएगा, तो ये हमारा पॉइंट आएगा। ये पॉइंट नहीं है, ये पॉइंट है, एक्स के लिए जीरो, वाई के लिए फाइव बाई थ्री, और अपवर्ड ओपन होगा यानी कि ऐसा, ठीक है। तो यही आया क्या बाकी जिन्होंने भी ज्वाइन करा है, आ, क्या नाम है, वंश, यही आएगा बेटा सेकंड पार्ट का। थर्ड का देखो, थर्ड का तो इसको रीचेक कर लेंगे क्या? पायल बेटा आप कुछ बोल क्यों नहीं रहे बेटा, करे नहीं क्या क्वेश्चन ये वाले यार? पायल बेटा कोई बात नहीं, आने दो पायल, स्लो आवाज आने दो, समझ तो रहे हैं आप, जब उसमें आवाज पॉसिबल नहीं हो पा रही तो कोई दिक्कत नहीं है। मुझे लगा आप मतलब अगर ठीक हो पा रही होती तो कर लेते, पर सुनने लायक आ जाती है कि मैं सुन सकता हूँ अगर पूरा ध्यान लगाऊं तो। तो आप बोलो, कोई बात नहीं बेटा, ठीक है। चलो तो यही मैच हो रहे हैं आपके भी आंसर, सभी के आंसर्स मैच हो रहे हैं। तो थर्ड थोड़ा सा अच्छा था, मतलब जो इन तीनों पार्ट्स में सबसे अच्छा थोड़ा थर्ड पार्ट ही था, क्योंकि इसमें दो काम करने थे। तो आपने क्या लिखा होगा, x square plus four x equals minus two y minus four. अब यहाँ से इसका हाफ करो, तो इसका हाफ करोगे तो कितना हो जाएगा, फोर एक्स का हाफ तो टू होता है, सो टू का स्क्वायर एड, टू का स्क्वायर सब्ट्रैक्ट। तो एक काम करा करो ना, सो ये हो जाएगा फोर, माइनस फोर करके उधर जाएगा तो प्लस फोर हो जाएगा, तो दोनों साइड ऐड ही कर दिया करो आप, एक काम करा करो, दोनों साइड ऐड कर दिया करो तो आसानी पड़ेगी आपको। चेक करो, एक साइड उसका स्क्वायर ऐड करो, एक साइड सब्ट्रैक्ट करो। यहाँ पर लेफ्ट साइड में करते तो सब्ट्रैक्ट और ऐड करते, बट अगर मैं बोथ साइड करूं तो दोनों साइड ऐड कर दिया करो स्क्वायर, तो जल्दी हो जाएगा। फोर से फोर कट जाएगा, तो ये बन जाएगा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर Equal minus two y, x plus two का होल स्क्वायर इक्वल्स कितना? माइनस टू वाई। तो यहाँ से वर्टेक्स कितना निकल के आ रहा है? यहाँ से वर्टेक्स निकल के आ रहा है आपका माइनस टू कॉमा ज़ीरो। क्या निकल के आ रहा है? माइनस टू कॉमा ज़ीरो। और ये खुलेगा कहाँ पे? खुलेगा कहाँ पे? चेक करो, ये खुलेगा आपका, पहले वर्टेक्स पे पहुँच जाओ, x की जगह नेगेटिव, y की जगह पॉजिटिव, मतलब ज़ीरो है तो ये आ गया। अब खुलेगा कहाँ? X चाहे कुछ भी, y हमेशा नेगेटिव, y negative कहाँ होता है? X चाहे कुछ भी, y हमेशा नेगेटिव, डाउनवर्ड की साइड, तो यहाँ से डाउनवर्ड खुल जाएगा। क्लियर है? तो ये तीन आपके क्वेश्चंस थे जो कि हमने सोल्व कर लिए। तो मैं अब ज़्यादा बात जो है इसकी नहीं करूँगा। ऋषभ नहीं आया यार। आप लोग बच्चों इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलो तो बच्चों ये हो गया क्लियर, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। Find the vertex and draw the graph, ठीक है, तीनों हो गए ग्राफ। अच्छा, जो आपके लिए चैप्टर एट क्लास ट्वेल्थ में जिसकी जरूरत है ना, इसमें वर्टेक्स वगैरह नहीं लिखना हमने, हमें सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, सिर्फ ग्राफ बनाने हैं। तो ग्राफ बनाना सीख रहे हैं हम तो। तो अभी हमें पैराबोला के सारे ग्राफ बनाने आगे, मुश्किल से मुश्किल, आसान से आसान, सारे मैंने डिस्कस कर लिए। अब आगे बढ़ेंगे, ठीक है। डन बच्चों, हटा रहा हूँ। वही चैट वाला फॉलो करते हैं फटाफट, अपना चैट वाला ही हिसाब किताब बढ़िया है। सो राइट साइड में आप अपनी, मैंने ये कर दिया है चैट का, और आप लोग बच्चों यस सर लिख दो, स्क्रीनशॉट लेके यस सर लिख दो, फिर आगे बढ़ जाएँगे। थोड़ा आप भी एक्टिव रहोगे इससे, हमें भी पता चलेगा आप सुनते जा रहे हो। सो वंश ने सबसे पहले कर दिया है, प्रिया ने भी कर दिया है, और पायल, यस सर, तो पायल ने भी कर दिया और ऋषभ भी हमारे बीच आ चुका है बच्चों, तो बहुत ही अच्छी बात है ये तो, ठीक है। तो भैया ऋषभ आप इस क्वेश्चन को देख लो, आपके तीनों पार्ट आपने सोल्व कर लिए होंगे, तो ये आपके आंसर्स आए हैं, तो मैच कर लेना, अदरवाइज आप जो है आ, करे वैसे ऋषभ तुमने क्वेश्चंस है ऋषभ?
Yes sir.
तो मैच करो फटाफट अपने आंसर से, क्या यही आंसर्स आए हैं कि आपके? पहले का vertex minus four comma one, दूसरे का vertex zero comma five by three, तीसरे का vertex minus two comma zero, और ये ग्राफ्स यही है। और नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लो, आराम से मैच कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लो, आराम से मैच कर लेना।
चलो तो ठीक है फिर आ, अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ बच्चों। ले लिया सर ठीक है भाई। सो अब आगे बढ़ रहे हैं ध्यान से देखना। अब किसकी बात करते हैं? पैराबोला अभी हमने एक चीज़ की कर्व स्केचिंग सीखी है और इस कर्व स्केचिंग में भी हमने पूरे जो पैराबोला के जितने भी केसेस हो सकते थे पॉसिबल सारे केसेस कंसीडर कर लिए। अब हम दूसरे किसकी बात कर रहे हैं कर्व स्केचिंग में ही? सर्कल। पैराबोला के बाद मैं किसकी बात कर रहा हूँ? सर्कल की। तो बच्चों सर्कल की आपको जनरल इक्वेशन याद होगी। इलेवेंथ क्लास में पढ़ के आ रहे हो आप लोग। X minus H का whole square plus y minus k का whole square equals r square ये आपके सर्कल की इक्वेशन होती थी। वेयर जहाँ पर h comma के जो होते थे वो क्या होते थे? आर सेंटर ये क्या होते थे? सेंटर होते थे। And r is the radius r क्या होता था? रेडियस होता था। और ड्रॉ कैसे करते थे सर्कल को? सर्कल ड्रॉ कर दिया। ये सर्कल हो गया हमारा। इस पॉइंट को क्या बोलते थे? सेंटर है ये एच कॉमा के और जो ये आर है, ये क्या है हमारा? रेडियस है। क्लियर है? सेंटर एच कॉमा के और रेडियस कितना? आर ठीक है? कई लोग इसको ऐसे भी बोल देते हैं। कई लोग इसको इस तरीके से भी लिखते हैं क्या? एच की जगह ए यूज़ कर लेते हैं वो। कहते हैं एक्स माइनस ए का whole square plus y minus b का whole square equals r square where a and b मतलब अपनी मर्ज़ी है, कैसे भी यूज़ कर लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि दोनों ही क्या है आर्बिट्रेरी कॉन्स्टेंट्स हैं तो आर सेंटर मतलब इस सेंटर लिखना चाहिए वैसे तो इस centre and r is the radius r क्या है रेडियस है, ठीक है आर रेडियस है और वो क्या है सेंटर है, यहाँ भी इज़ कर लेना, ठीक है, चलो तो ये हो गया हमारा। अब देखो इसका एक एग्ज़ाम्पल लेते हैं, जैसे मान लो एक एग्ज़ाम्पल लेते हैं so example number one example number one क्या है, मान लो मैंने कहा x minus three का होल स्क्वायर प्लस वाई चलो पहले बेसिक लेते हैं, बिल्कुल बेसिक लेते हैं, कौन सा? X square plus y square equals sixteen, ये ले लिया हमने। तो आपने कहना है this equals x square plus y square equals four का स्क्वायर। देखो ऐसे लिखोगे तो भी सही है, नहीं लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से भी डायरेक्ट प्लॉट हो सकता है। तो यहाँ से हमें क्या पता चल गया कि जो हमारा सेंटर है वो कितना आ रहा है, यहाँ से हमें पता चल गया कि जो हमारा सेंटर है वो निकल के आ रहा है zero comma zero and radius जो है वो कितना निकल के आ रहा है, रेडियस निकल के आ रहा है four. So centre zero zero radius four. तो ड्रॉ कर दो, कैसे ड्रॉ करेंगे भाई, ये हमने ड्रॉ करा, ये हमारा सर्कल हो गया, इस सर्कल में सेंटर कितना है जीरो कॉमा जीरो और रेडियस कितना है फोर, तो ये पॉइंट कितना हो गया फोर कॉमा जीरो, ये पॉइंट कितना हो गया माइनस फोर कॉमा जीरो, ये पॉइंट कितना हो गया जीरो कॉमा फोर, ये पॉइंट कितना हो गया जीरो कॉमा माइनस फोर। तो ये हमने क्या कर लिया, प्लॉट कर लिया, ठीक है। सो हम क्या लिखेंगे, x एक्स डैश वाई और वाई डैश ठीक है? ये हमने ग्राफ प्लॉट कर लिया इसका। ये बिल्कुल बेसिक था, ठीक है? चलो, अब अगला देखो, अब इसी, इसकी इक्वेशन क्या है? इसकी इक्वेशन भी लिख देना इसी पर। X square plus y square equals sixteen है ना? तो इसमें अगर मैं एक और एग्जांपल की बात करूँ तो ये तो हमारा टाइम वेस्ट होगा। मतलब इजी वाले की बात कर रहा हूँ मैं। X square plus y square equals मान लो फोर लिख दिया तो आप, आपको कुछ नहीं करना, ऐसे ही सर्कल बना देना। ज़ीरो ज़ीरो की जगह सिर्फ़ ये चेंज हो जाएगा हमारा। ये क्या हो जाएगा? टू कॉमा ज़ीरो, ये ज़ीरो कॉमा माइनस टू तो सारे ये टू टू वाले चेंज हो जाएँगे, बाकी सब सेम रहेगा, है ना? तो ये कुछ खास नहीं था। अच्छा अगर मैं इसकी बात करूँ किसकी? मान लो एग्जाम्पल नंबर थ्री देखो। X minus two का whole square plus y square equals कितना? मान लो ये आपका नाइन, ठीक है? तो आपने क्या कहा कि सर यहाँ पे अगर मैं सेंटर की बात करूँ तो यहाँ पर सेंटर क्या आ रहा है? इसमें सेंटर हमारा निकल कर आ रहा है टू कॉमा ज़ीरो। इसको इक्वेट कर रहे हैं तो एक्स की वैल्यू टू आ रही है, इसको इक्वेट कर रहे हैं तो वाई की वैल्यू ज़ीरो आ रही है। अच्छा एंड रेडियस कितना निकल के आ रहा है? रेडियस निकल के आ रहा है थ्री, क्योंकि ए स्क्वायर होता है एक्स। देखो ना, यहाँ पर क्या होता है? आर स्क्वायर तो आर स्क्वायर है तो ये हमारा क्या होता है? रेडियस के इक्वल होता है है ना? तो ये हो गया हमारा रेडियस कितना? थ्री। अब अगर मैं इसको ड्रॉ करूँगा तो कैसे ड्रॉ होगा ये? ये हो जाएगा आपका ड्रॉ इस तरीके से। सबसे पहले वर्टेक्स पे जाते हैं हम। मतलब यहाँ पर सर्कल के केस में सेंटर है तो इसलिए टू कॉमा ज़ीरो पे चले गए तो ये हो गया मेरा टू कॉमा ज़ीरो। अब देखो टू कॉमा ज़ीरो पे जाने के बाद क्या करना, आपको देखना है कि भाई रेडियस कितना है थ्री यूनिट। तो थ्री यूनिट अगर आप इधर शिफ्ट हो गए तो टू से थ्री यूनिट इधर जाओगे तो आपको पता है बच्चों फाइव पे पहुँच जाओगे, और टू से थ्री यूनिट इधर जाओगे तो आपको पता है माइनस वन पे पहुँच जाओगे। तो आप एक रैंडमली सर्कल बना देना, रफ स्केच होता है ये, कुछ कंपस वगैरह है तो बहुत अच्छा बनेगा, प्यारा सा नीट सा। तो मैं हमारे पास है तो टूल तो टूल से बना देता हूँ। तो देखो क्या करते हैं आ, ये ले लेता हूँ मैं तो अपना टूल है, ये रहा भाई अपना सर्कल। मान लो ये बना दिया मैंने सर्कल, ठीक है भाई, ये मेरा सर्कल है, इसको थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं। चलो तो ये सर्कल बना दिया मैंने। तो मुझे पता चल गया कि भाई जो इसका सेंटर है, ये जो सेंटर है ये है मान लो मेरा टू कॉमा ज़ीरो, ठीक है। सेंटर क्या है टू कॉमा ज़ीरो, और जो ये वर्टेक्स है, ये जो वर्टेक्स है, ये वर्टेक्स कितना है, वर्टेक्स है मेरा रेडियस कितना है थ्री। सो अगर रेडियस थ्री है तो बच्चों ये पॉइंट कितना हो जाएगा फाइव कॉमा ज़ीरो, और ये पॉइंट कितना हो जाएगा माइनस वन कॉमा ज़ीरो, और ये पॉइंट कितना हो जाएगा, ये पॉइंट हो जाएगा आपका, चेक करके बताओ। देखो इस पॉइंट के बारे में हम नहीं बता पाएँगे कि ये पॉइंट कितना है, क्यों? क्योंकि ये सर्कल जो है सिमेट सिमेट्रिक होता है, बट ये एक्स इस एक्सिस के अलोंग सिमेट्रिक होगा ना, तो ये पॉइंट तो यहाँ पर आ रहा होगा, तो इसके बारे में क्या हो रहा होगा ये हम नहीं बता सकते, क्योंकि सेंटर हमारा ज़ीरो ज़ीरो नहीं है, समझ रहे हो? तो इसके लिए हमें इक्वेशन सोल्व करनी पड़ जाएगी, तो इक्वेशन सोल्व करके हम हालाँकि बता सकते हैं कि कितना होगा ये पॉइंट।
कुछ नहीं करना, y की जगह ज़ीरो रख देना और x को सोल्व कर देना। भाई y की जगह ज़ीरो रख देना, यहाँ पर y की वैल्यू होगी तो कहने का मतलब x की जगह ज़ीरो रख देना। सो x की जगह ज़ीरो रखोगे तो कितना निकल के आएगा? थ्री निकल के आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से जो पेरीफेरी से इस पॉइंट तक जाओगे तो कितना निकल के आ रहा है? Y की वैल्यू जो भी निकल के आ रही है वो हो जाएगी आपकी। तो ये हो गया आपका कौन कौन से केसेस हो गए हमारे? आ, तीन केस कंसिडर करें मैंने, बेसिक केसेस है ना। अब आ जाओ किस पे? सम स्पेशल केसेस पे। सम स्पेशल केसेस इसी पेज पे लिख लेते हैं सब कुछ। अब देखो सम स्पेशल केसेस में क्या होगा, जिसमें आपको ना पहचानना पड़ेगा कि ये एक, एक सर्कल की इक्वेशन है। क्यों? क्योंकि पैराबोला से कंफ्यूज ना हो जाओ आप लोग। जैसे मान लो तो इसकी सबसे खास बात ये होती है कि इसमें दोनों पे स्क्वायर होता है, एक्स भी दिखेगा वाई भी दिखेगा, दोनों पे स्क्वायर। तो इसकी क्या बात सबसे पहले ध्यान रखना, एक्स भी दिखेगा वाई भी दिखेगा, एक्स भी दिखेगा वाई भी दिखेगा, बोथ स्क्वायर। तो दोनों पर ही क्या होता है? स्क्वायर होता है। ब्रैकेट में लिख देना बोथ स्क्वायर, दोनों ही स्क्वायर में होते हैं, ठीक है। अच्छा ऐसा नहीं है कि एक्स नहीं हो सकता, एक्स भी हो सकता है, बट दोनों पे स्क्वायर दिखेगा। जैसे जो पैराबोला होता है उसमें सिर्फ़ एक पे स्क्वायर होता है, दिखता वहाँ भी एक्स भी है और वाई भी और स्क्वायर भी है, पर होता किस पे? एक पे स्क्वायर होता है। तो जैसे मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, सिर्फ़ एक ही कंसीडर करूँगा इस केस के लिए, सिर्फ़ एक ही कंसीडर करूँगा, ज्यादा टाइम नहीं लगाएँगे इस पे, ठीक है। जैसे मान लो ये दे दिया मैंने, क्या एक्स स्क्वायर प्लस मान लो eight x plus y square minus six y equal zero, मान लो ये दे दिया मैंने। तो भाई अब ये देखने से कैसा दिख रहा है, एक्स भी है वाई भी है, दोनों के स्क्वायर हैं, तो यानी कि सर्कल होगा। तो पहले देखते ही हमें पहचान लेना है कि वो सर्कल है कि पैराबोला है। अब पता चल गया सर्कल है। अब सर्कल की फॉर्म तो क्या है, सर्कल की फॉर्म में x माइनस ए का square plus y minus b का स्क्वायर बोलो, चाहे x माइनस एच का स्क्वायर प्लस वाई माइनस के का whole square equal r square. तो हमें क्या करना पड़ेगा, होल स्क्वायर कंप्लीट करना पड़ेगा। तो हमें एक होल स्क्वायर यहाँ कंप्लीट करना पड़ेगा, एक यहाँ कंप्लीट करना पड़ेगा, है ना। तो कर लेते हैं होल स्क्वायर कंप्लीट, कोई बड़ी बात थोड़ी है इसमें तो। तो क्या लिखोगे आप, सो this implies, अब एट का हाफ कितना होगा, एट का हाफ कितना होगा, फोर। सो फोर का स्क्वायर ऐड करोगे, फोर का स्क्वायर सब्ट्रैक्ट करोगे, यानी कि सिक्सटीन सब्ट्रैक्ट करोगे, plus y square minus six y. अब आप क्या करोगे, सिक्स का हाफ, सिक्स का हाफ कितना होगा, थ्री। एक्चुअल में तो माइनस थ्री जा रहा है, पर माइनस थ्री का स्क्वायर कितना होगा, नाइन। सो नाइन ऐड करा और नाइन सब्ट्रैक्ट करा, सो ये लिख दिया हमने। चाहो तो माइनस थ्री का होल स्क्वायर भी लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये कितना आ गया, ये बन जाएगा आपका x। अब क्योंकि यहाँ प्लस है तो x प्लस फोर का होल स्क्वायर, ऐसे ही यहाँ पर माइनस है तो ये क्या बन जाएगा, y माइनस थ्री का होल स्क्वायर। अब ये देखो ये माइनस सिक्सटीन है और ये माइनस नाइन है, ध्यान से देखना, पहले सिंप्लीफाई कर लेते हैं। सो, ये हमारा खत्म हो गया, ये हमारा पूरा मर्ज हो गया, ये हमारा पूरा मर्ज हो गया। क्या बचा? माइनस सिक्सटीन और माइनस नाइन। जब इन दोनों को ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा minus twenty five equals zero. So यहाँ से क्या हो गया? एक्स प्लस फोर का whole square plus y minus three का whole square equals twenty five. और ट्वेंटी फाइव को आपको पता है क्या लिख सकते हो आप? फाइव का स्क्वायर। तो यहाँ से हमें क्या पता चल गया? सेंटर का पता चल गया और रेडियस का पता चल गया। देयरफॉर सेंटर कितना है? सेंटर है हमारा four comma three, sorry minus four comma three and radius, radius है कितना? रेडियस है फाइव। तो सेंटर और रेडियस पता करते ही हम सर्कल ड्रॉ बहुत ही इजीली कर सकते हैं। पहले सेंटर पे चले जाओ और फिर सर्कल ड्रॉ कर देना समझ समझ कर। तो देखो ध्यान से क्या होगा भाई, आपने क्या लिखा? Centre minus four comma three, तो एक्स की वैल्यू नेगेटिव, वाई के लिए पॉजिटिव, यहाँ कहीं हमारा सेंटर आ गया माइनस फोर कॉमा थ्री। अब क्योंकि रेडियस फाइव यूनिट है, तो रेडियस क्योंकि फाइव यूनिट से इसलिए क्या होगा, फाइव यूनिट तक इधर जाएंगे, फाइव यूनिट तक इधर जाएंगे। तो देखो अगर एक्स एक्सिस पर ही सेंटर होता तो तो मैं बहुत इजीली बता देता, बट क्योंकि एक्स एक्सिस पर सेंटर नहीं है इसीलिए हमने क्या करना है, बस हमें इतना पता चल गया कि जो ये वाई एक्सिस है ना, ये एक्स, एक्स एक्सिस को क्रॉस कर जाएगा। सोचकर देखो ना, यहाँ से यहाँ तक पहुंचने में माइनस फोर यूनिट्स का डिस्टेंस, यानी कि फोर यूनिट्स का डिस्टेंस, बट आपका रेडियस है फाइव यूनिट, तो ये सर्कल का जो पोर्शन है वो नीचे तक जाएगा, ये पता चल जाएगा आपका। तो आप इसे रफ स्केच ही है तो इसलिए आप ऐसा बना देना, बाकी जब आप कंपास से बनाओगे ना तो आपका बिल्कुल एग्जैक्ट बन जाएगा। ठीक है, तो ये आपका इस तरीके से बन जाएगा। ये सेंटर दिख रहा है, सर्कल दिख रहा है, क्लियर है। अब आपको पता है कि जो ये रेडियस है ये फाइव यूनिट है, तो आपका इस पे सीधा इक्वेशन लिख देना। ठीक है, इस पे इक्वेशन लिख देना क्या है, जो भी ये इक्वेशन है। बच्चों बोल दो क्लियर है तो सभी को, क्लियर है सभी को? तो इसकी खास बात क्या है, एक बार आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये लो स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट बच्चों, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो भाई, तो ये आया है प्रिया का यस सर आ गया, यानी कि स्क्रीनशॉट भी ले लिया और क्लियर भी है। और ऋषभ का भी यस सर आ गया, बाकी कौन रह गया, सिर्फ एक ही रह गई, पायल। पायल बेटा पायल, ठीक है, ओके। चलो। वैसे पायल तुम बोल ही दिया करो बेटा, बोलते रहते हो सही रहता है। थोड़ा क्लास में वो रहती है, पता रहता है क्लास चल रही है। चलो तो क्लियर है? बोल दो पायल बेटा, अपनी धीरे आवाज़ में बोल दो, कोई बात नहीं। क्लियर है?
यस सर
अब तो सही आ रही है? अब सही आई थी। चलो तो बच्चों सर्कल भी है।
सही बोला था ना।
अच्छा अच्छा। नहीं मतलब जैसे पहले आवाज़ कम आई थी, पर अब सही आवाज़ आ रही है। ठीक है। अब आ जाओ बच्चों, तीसरी उस पर चलते हैं। तीसरा क्या है? एलिप्स। देखो, इसमें ज़्यादा तीन पाँच नहीं करेगा वो हमारे साथ। जैसे सर्कल और पैराबोला में तो हमारे साथ वो ज़्यादा तीन पाँच करता है, पर एलिप्स में हमारे साथ ज़्यादा तीन पाँच नहीं करेगा। जैसे एलिप्स की बात करें तो एलिप्स की आपको इक्वेशन याद हो तो क्या होती थी? X square by a square plus y square by b square equals कितना? One. X square by a square plus y square by b square equal one होता था। अच्छा इसके दो तरीके के ग्राफ बनते थे। कैसा? एक ऐसा बनता था, कब? जब ए की value when a is greater than b, जब ए बड़ा होता था बी से, तो जो मेजर एक्सिस है वो अलोंग the x axis होता था, याद हो तो, है ना? Major axis along the x axis, तो ये आपका ऐसे बना देना बस, ठीक है? इस पे ज्यादा आपको ज्यादा टेंशन नहीं लेनी। ये आपका zero comma b, zero comma minus b, ठीक है, ये आ गया। अच्छा, दूसरा कैसा बनता था? दूसरा बनता था इस तरीके से, ठीक है? कब? जब व्हेन आपका b जो है वो बड़ा है a से, अगर b बड़ा हो, मतलब y square का कोफिशिएंट अगर बड़ा है उससे, तो कई लोग तो क्या करते हैं, कई लोग क्या बोलते हैं कि भाई जिसका जो भी वैल्यू बड़ी है ना, आप उसको a ही मान लो। जैसे ध्यान से देखो, जो वैल्यू बड़ी है उसे a ही मान लो। तो अगर यहाँ पर a बड़ा है b से तो ऐसे बना दिया, अगर a बड़ा होगा b से तो आप इसको ऐसे ही मतलब कैसे कर लो, b बड़ा है a से ऐसे लिख के यहाँ पर क्या लिख देना, जीरो कॉमा बी लिख देना, समझ रहे हो, जीरो कॉमा ए। बाकी अगर आप लोग क्या लिख सकते हो, अगर ए ही लिखना है तो यहाँ पर ए भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर यहाँ पे ये वाली कंडीशन नहीं आएगी, बस ध्यान रखना। सो ये हो गया अपना ए कॉमा जीरो, ये हो गया अपना zero comma minus a comma zero, ठीक है। ये आ गया हमारा major axis along y axis, major axis along x axis. तो इसमें कुछ ज्यादा हमारे लिए है नहीं, तो इसमें अगर मैं एक एग्जाम्पल देखूं, छोटा सा एग्जाम्पल देखूं, तो क्या एक एग्जाम्पल हो गया, मान लो मैंने कह दिया x square by four square, यानी कि फोर स्क्वायर ना देके वो सिक्सटीन वगैरह ऐसे लिखता है, ठीक है, बिल्कुल आपको बताएगा नहीं। तो x square upon sixteen plus y square upon twenty five equals one. तो हमें देखते ही दिख रहा है क्या, इसमें ज्यादा वो नहीं करेगा बच्चों आपके साथ कि इसका वर्टेक्स नहीं छेड़ेगा, जो इसका वर्टेक्स है ना ये, ये आपका ये ज्यादा वो नहीं छेड़ता है, इसमें सीधा सीधा आपको क्या दे देता है, नॉर्मल ओरिजिन वाले ही देता है, इसमें आपको ओरिजिन वाले ही देता है, ध्यान से देखना, ठीक है। सो क्या हो जाएगा ये x square by sixteen plus y square by twenty five equals one में आपको क्या पता है कि ये ओरिजिन पे है और कैसा बनेगा, y की वैल्यू बड़ी है मतलब उसके नीचे जो कोफिशिएंट है वो बड़ा है, तो इसका मतलब क्या, ये आपका major axis along y axis होगा। ये पॉइंट कितना है जीरो कॉमा फाइव और ये पॉइंट कितना है जीरो कॉमा माइनस फाइव, ये पॉइंट कितना है जीरो फोर कॉमा जीरो और ये पॉइंट कितना है माइनस फोर कॉमा जीरो। ये हो गया, इस पे इक्वेशन लिख देना x square by sixteen plus y square by twenty five equals one. तो इसमें ज़्यादा कुछ खास मेहनत नहीं करनी, इसमें कुछ खास है भी नहीं। बाकी अगर इसमें भी अगर आपको देखो ये ज़्यादा नहीं आता आपके सिलेबस में, तो मैं इसलिए इसकी इतनी बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये इतना ही आता है, पैराबोला और उस पर क्वेश्चन आ जाते हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, फिर आगे बढ़ जाएंगे। क्लियर हो गया, इसमें तो कुछ ज़्यादा खास है नहीं। ये एक काम करो, मतलब अभी स्क्रीनशॉट इसके साइड में लिख देता हूँ, एलिप्स के साथ में हाइपरबोला वैसे इसमें है नहीं आपके, एलिप्स के साथ हाइपरबोला की इक्वेशन आपको पता होनी चाहिए, x square by a square minus y square by b square equal one होती है, बट वो आपके सिलेबस में, मतलब सिलेबस में क्या नहीं है, इसमें काम नहीं आएगा उसका, क्योंकि इसमें हमें area bounded by the curve निकालते हैं, तो उसमें ना एरिया ओपन जैसे ऐसा बनता है ना वो तो, तो ओपन हो जाएगा, तो बाउंडेड कर्व नहीं आती, इसलिए हाइपरबोला हमारे काम का नहीं है चैप्टर एट के लिए। बाकी अगर जानना चाहते हो तो हाइपरबोला के बारे में सिर्फ इतना जान सकते हो कि x square by a square minus y square by b square equal one होता है। अगर ए की वैल्यू बड़ी होती है बी से तो ये वाला बन जाता है major axis along the x axis, अगर ए की वैल्यू बी से छोटी होती है तो ये ऊपर ऐसा बन जाएगा जैसे यहाँ पर है, तो ये बन जाएगा आपका ऐसा कब, जब ए जो है वो छोटा होगा बी से, और इक्वेशन क्या होती है x square by a square minus y square by b square equals one. बोल दो क्लियर है तो ठीक है। सो ये आपका हाइपरबोला हो गया, तो दोनों का आप स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, फिर आगे बढ़ जाएंगे। फिर इसकी अच्छा मॉडुलस का ग्राफ तो बच्चों मैं सिखा चुका हूँ ना आप लोगों को, मॉडुलस का ग्राफ तो आपको आ चुका है ना, आप ये दोबारा बताना पड़ेगा बच्चों। मॉडुलस और का ग्राफ तो मैंने आपको पहले भी सिखाया हुआ है, इंटीग्रेशन में ही सिखा दिया था शायद कि मॉडुलस का ग्राफ कैसे बनाते हैं। बोल दो अगर सिखाना पड़ेगा तो बता दो, अगर नहीं सिखाना तो फिर बोल दो, कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। मॉडुलस वाले ग्राफ, जैसे मॉड के ग्राफ कैसे बनाते हैं, या बताना है जल्दी जल्दी बोलो बच्चों,
सर एक बार बता दो।
बता दूं प्रिया का है बता दो, ठीक है चलो। तो ये हो गया अपना एलिप्स, हो गया अपना हाइपरबोला। अब आगे बढ़ जाते हैं और किसकी बात कर लेते हैं, मॉडुलस की, ठीक है। चलो भाई, सो अब ध्यान से देखना किसकी बात कर रहे हैं हम लास्ट। अब किसकी क्या क्या पढ़ चुके, चार पढ़ चुके, सर्कल, पैराबोला, एलिप्स और हाइपरबोला। अब बात कर रहे हैं किसकी? मॉडुलस की। देखो तो मॉडुलस फ़ंक्शन का ग्राफ बच्चों आपको पता है क्या होता है? Y equal mod x. अब y equal mod x को हम कैसे ब्रेक करते हैं? हम y equal को ऐसे ब्रेक करते हैं। X कब? जब x zero से बड़ा है। माइनस एक्स कब? जब x क्या है? ज़ीरो से छोटा है। अब देखो ध्यान से बच्चों, मान लो हम इसका ग्राफ बनाने जा रहे हैं तो ग्राफ कैसे बनेगा? अगर x की वैल्यू कितनी है? वन। अगर x की वैल्यू वन है तो हमें ये फ़ंक्शन उठाना है। अगर x की वैल्यू वन है तो हमें ये फ़ंक्शन उठाना है। मतलब क्या? Y equal x बन जाएगा हमारे लिए। अगर x की वैल्यू क्या है? वन। वन का मतलब पॉजिटिव है तो हमें ये उठाते चलना है। अब अगर x की वैल्यू वन होगी तो y की वैल्यू भी कितनी होगी? वन। अब x भी वन, y भी वन कहाँ है यहाँ पे? अगर x हमने टू उठा लिया तो y की वैल्यू भी कितनी होगी? टू। क्यों? क्योंकि हमें यही वाला फ़ंक्शन उठाते जाना है पॉजिटिव के लिए। तो कहने का मतलब ये है कि y की वैल्यू टू मान लो ये वन है और ये भी वन है, ये टू है, ये भी टू है, तो यहाँ पे आ गया। तो मतलब जितने भी पॉजिटिव पॉइंट्स हैं यहाँ पे ले लो, चलो इसे, तो जितने भी पॉजिटिव पॉइंट है उनके लिए ऐसा आता जाएगा, है ना, इधर को चलता जाएगा भाई, वन पे वन, टू पे टू, थ्री पे थ्री, ऐसे आता जाएगा। और जितने भी पॉइंट की वैल्यूज लोगे तो उसमें भी तो सेम आएगा ऐसे। अच्छा, अब किसी ने कहा अगर मैं नेगेटिव उठा रहा हूँ, तो मैंने कहा अगर मैं नेगेटिव उठाऊँगा तो मेरा फ़ंक्शन ये बन जाएगा क्या, y equal minus x. तो जब मैं नेगेटिव उठाऊँगा तो x की वैल्यू क्या रखूँगा, वन। X की वैल्यू क्या रखूँगा, वन। तो x की वैल्यू अगर वन रखूँगा तो y की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस वन। Y की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस वन। बात समझ आ रही है? तो आपका ग्राफ कैसा बन जाएगा, ये ग्राफ बनता है आपका इस तरीके से। हम कैसे बनाते हैं इसका ग्राफ, इस तरीके से, मॉडुलस का। कहने का मतलब क्या, अगर हमने ध्यान से देखो ना, अगर मैंने कहा x की जगह वन रखूँगा, अगर मान लो मैंने x की जगह वन रखा तो मैं x की जगह वन रखूँगा तो मुझे ये वाला फ़ंक्शन लेना पड़ेगा ना भाई। X की जगह वन रखना है तो मुझे ये वाला फ़ंक्शन लेना पड़ेगा। अब अगर ये वाला फ़ंक्शन लेना है तो मैं x की जगह क्या रख सकता हूँ, मुझे x की जगह माइनस वन रखना होगा। तो अगर मैं x की जगह माइनस वन रखूँगा तो मुझे ये फ़ंक्शन लेना होगा। अगर मैं x की जगह माइनस वन रख रहा हूँ तो कितना आ रहा है, माइनस ऑफ़ माइनस वन, यानी कि y की वैल्यू कितनी आ रही है, वन। देखो y की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव ही निकल के आ रही है, तो ये क्या हो गया आपका वन हो गया। ऐसे ही इधर को चलता जाएगा। तो इस तरीके से आपका मॉड का ग्राफ बनता है ना। अब ध्यान से देखना बच्चों, ये था बेसिक, ये क्या था बेसिक, पर आपको क्या होगा, कई बार आपको शिफ्ट वाले भी देगा वो। जैसे मान लो उसने ये कह दिया आपसे कि ड्रॉ करो भाई y equals mod x minus three, क्या प्रूव, क्या ड्रॉ करो y equals mod x minus three. तो इसमें क्या करोगे आप, इसको पहले ज़ीरो से इक्वेट कर लेना। ज़ीरो से इक्वेट करोगे तो क्या होगा, आपके पास x की वैल्यू आ गई थ्री, तो आप थ्री पे पहुँच जाना। मान लो ये पॉइंट है थ्री कॉमा ज़ीरो, अब थ्री कॉमा ज़ीरो से v बना देना, क्या बना देना, v बना देना। तो मॉड का ग्राफ थोड़ा सा आसान जाता है। कैसे, आप इसको ज़ीरो से इक्वेट करते हो और सोल्व करते हो और जो भी x की वैल्यू आ जाती है वहाँ पहुँच जाते हो और अपना वो कर देते हो, क्या नाम है, v बना देते हो। अब मान लो ये आपका स्पेशल केस में भी हो जाता है, इसमें इसमें स्पेशल केस भी आ जाता है। तो जैसे मान लो अगर सम स्पेशल केस की बात करूँ तो सम स्पेशल केस में क्या होगा, ज्यादा इसमें हमें कंप्लीटिंग द स्क्वायर नहीं लगाना, क्यों, क्योंकि इसमें तो मॉड ही चल रहा है, स्क्वायर तो है नहीं कहीं भी। सो मान लो उसने ये दे दिया y minus two equals mod x plus five, ये दे दिया मान लो। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ से इसको ये लिखना होगा कि इसका वर्टेक्स क्या क्या आ रहा है चेक करो। तो इसका जो वर्टेक्स आएगा वो क्या निकल के आएगा? अच्छा मैं हर चीज को वर्टेक्स ही बोल देता हूँ। एक्चुअल में मेरा वर्टेक्स का मतलब होता है सर्कल के केस में कि भाई सेंटर क्या है, और पैराबोला के केस में जो कहाँ से वो ओपन होगा, मॉड के केस में वो कहाँ से वी बनेगा, तो इसलिए उसको मैं वर्टेक्स बोल देता हूँ, बट हर केस में वर्टेक्स नहीं बोलते। सो इसमें हम क्या बोलते हैं, जिस पॉइंट से वो क्या हो रहा है, वी बन रहा है, वो पॉइंट है। अब देखो, अब जब मैंने x प्लस फाइव को जीरो से इक्वेट करा तो x प्लस फाइव को जब हम जीरो से इक्वेट करेंगे तो x की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस फाइव। एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस फाइव। तो हमारा x क्या है, माइनस फाइव यहाँ कहीं आ रहा है मान लो। जब हम इसको जीरो से इक्वेट करेंगे तो y की वैल्यू कितनी आ रही है, टू। तो ये जो हमारा पॉइंट है, ये पॉइंट हमारा कौन सा आ गया, माइनस फाइव कोमा टू। अब इस पॉइंट से v बना देना, इस पॉइंट से क्या बना देना, v बना देना, तो ये आपका ग्राफ बन जाएगा। क्लियर है? तो ये किसका ग्राफ है, y मॉडुलस फंक्शन का। सो आई होप क्लियर होगा बच्चों आपको ये मॉडुलस फंक्शन का ग्राफ। ठीक है, ओके, सो क्लियर है पायल बेटा, क्लियर है?
यस सर.
चलो, तो ये मॉडुलस फंक्शन हो गया हमारा। अब देखो मॉडुलस फंक्शन के बाद हम किसकी बात करेंगे, अब हम बात करते हैं ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। इसमें पूछता नहीं है, क्यों? क्योंकि उसमें भी ओपन कर्व बनती है ना, इसमें बाउंडेड कर्व बन जाती है। अब हम लास्ट बात कर लेते हैं किसकी, स्ट्रेट लाइन की। अब हम किसकी बात कर लेते हैं, स्ट्रेट लाइन की, जो कि बहुत ही ईजी है और आप लोगों को पहले से ही आता है, है ना, बट उसमें भी बहुत सी चीजें हमें सीखनी है, तो उसकी बात कर लेते हैं एक बार ध्यान से देखना। चलो लास्ट बात करते हैं किसकी, फिफ्थ बात कर रहे हैं, नहीं फिफ्थ नहीं सिक्स्थ। सो ये कर्व स्केचिंग हमने आज मेन सीख लिया। आप लोग इससे कर्व बनाना मतलब क्या कर सकते हो, अभी मैं आपको बताऊंगा आप लोगों को क्या होमवर्क करना है।
सर पहले का स्क्रीनशॉट लेना था।
ये लो बेटा, ले लो, डन।
Done sir.
चलो हाँ, अब सही मजा आ रहा है। चलो ठीक है, सो ये है आपका सिक्स्थ। अब देखो अब क्या है, आ, क्या किसकी बात कर रहा था मैं, स्ट्रेट लाइन की, है ना, किसकी बात कर रहा था, स्ट्रेट लाइन की। अब देखो स्ट्रेट लाइन, ये तो आपने चैप्टर ही पढ़ा है, chapter number ten eleventh class में, है ना। अब देखो स्ट्रेट लाइन में आपने बहुत सारी फॉर्म देखी थी, तो सबसे पहले जनरल फॉर्म क्या थी आपकी, जनरल फॉर्म जो बचपन से पढ़ते आ रहे हो वो क्या होती है एक स्ट्रेट लाइन की, A x plus B y plus c equals zero. जो इस तरीके के आपकी इक्वेशंस होती हैं वो क्या बनती हैं, एक स्ट्रेट लाइन बनती है ना, क्या बनती है, एक स्ट्रेट लाइन बनती है। कैसे बनाते हैं, एक्स की वैल्यू पुट करते रहो तो बन जाएगी आपकी स्ट्रेट लाइन। तो मैं इसकी ज्यादा बात नहीं करूंगा, मैं किसकी बात करता हूं, दूसरा y equals m x plus c।
इसको क्या बोलते थे? स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म। क्या होती थी ये? स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म। इसमें स्लोप दे रखा होता था m और पॉइंट दे रखा होता था, तो ये क्या होती थी हमारी slope intercept form, y equals m x plus c. अब क्या होगा, बनाने को हम यहाँ से भी बना सकते हैं पॉइंट पुट कर करके, बट डिस्कस करना जरूरी है। अच्छा, इसके बाद एक हमारी कौन सी फॉर्म होती थी? टू पॉइंट फॉर्म, जिसमें हम क्या लिखते थे? Y minus y one equals y two minus y one divided by x two minus x one times x minus x one. बच्चों ये बहुत ही काम की है हमारी, ये हमारे काम की है। क्यों? क्योंकि इस पे बेस्ड क्वेश्चन मिलेंगे हमें। ये ज्यादा काम की नहीं है, ये ज्यादा काम की नहीं है, क्योंकि ये तो बहुत ईजी है, ये आपके काफी काम की है, इसको बहुत अच्छे से ध्यान रखना। टू पॉइंट फॉर्म कहते हैं इसे। कौन सी फॉर्म है? टू पॉइंट फॉर्म। अगर एक पॉइंट है x one comma y one, दूसरा पॉइंट है x two comma y two, तो यहाँ से पास होती हुई एक स्ट्रेट लाइन की जो इक्वेशन है वो हम ऐसे देते हैं। कैसे देते हैं? इस तरीके से, y minus y one equal y two minus y one upon x two minus x one x minus x one. अच्छा, स्लोप जो m होता है हमारा, स्लोप m होता क्या है? एक्चुअल में स्लोप m होता है y two minus y one divided by x two minus x one, ये स्लोप होता है, ठीक है। और जो स्लोप m होता है वो क्या होता है? टेन थीटा। देखो ये सब ज्यादा पूछा नहीं जाएगा आपसे, ज्यादा पूछा नहीं जाएगा, बस ये बहुत ही ज्यादा खास इंपॉर्टेंट है। और इसका ग्राफ बनाना इजी है बच्चों, स्ट्रेट लाइन का ग्राफ बनाने की अगर मैं बात करूं तो ये बहुत ही इजी है आपके लिए, कुछ खास मुश्किल नहीं है। अच्छा, एक होता था आपका x by a plus y by b equal one, जिसे हम बोलते थे इंटरसेप्ट फॉर्म। क्या होती थी ये? इंटरसेप्ट फॉर्म होती थी। इसके लिए थोड़ा सा ग्राफ डायरेक्ट बना लेते हैं इसका। ये क्या होता था अपना ए, ये ए हो जाता था, ये बी हो जाता था, है ना। तो इसकी स्ट्रेट लाइन डायरेक्ट बनती थी। ये पॉइंट आपका जीरो कॉमा बी, ये पॉइंट आपका ए कॉमा जीरो, ठीक है। तो इसकी स्ट्रेट लाइन डायरेक्ट बनती थी इस फॉर्म की। बाकी ये वाली फॉर्म आ जाएगी आपके पास y minus y one वाली या y equal to m x plus c वाली। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, पुट कर करके ही बना लेना। एक बार x को जीरो रखना, y की वैल्यू निकालना, y को जीरो रखना, x की वैल्यू निकालना, दोनों पॉइंट मिल जाएंगे, ज्वाइन कर दोगे, स्ट्रेट लाइन बन जाएगी। तो स्ट्रेट लाइन की कर्व स्केचिंग मुश्किल नहीं है, बस हाँ ये पार्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बार बार जोर दे रहा हूँ, क्वेश्चन आएगा इस पे, हमें दो पॉइंट दे रखे होंगे, वहां से हमें इक्वेशन निकालनी होगी, क्योंकि दो पॉइंट अगर दे रखे हैं बच्चों तो उसका कर्व तो यूं बन गया तुरंत, नहीं समझे? मेरे से किसी ने कहा एक कर्व बनाओ, कैसे भाई? मेरे को आपको दो पॉइंट दे दिए, एक कर्व बना दो, आपने कहा ये दोनों को ज्वाइन कर दिया, बन गई कर्व, है ना। तो ये बहुत ही आसान हो गया। तो स्ट्रेट लाइन हमने बना लिया। अच्छा, इसके इसका स्क्रीनशॉट लो बच्चों, इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर कुछ जो बहुत कॉमन यूज होते हैं उसके भी बता देता हूँ। स्क्रीनशॉट डन बच्चों, स्क्रीनशॉट डन।
प्रिया पायल बच्चों फटाफट बताओ, स्क्रीनशॉट ले लिया?
Yes sir.
चलो सो अब बात करते हैं किसकी, ठीक है, अब देखो ध्यान से, तो हमारे कौन सा था वो सिक्स्थ स्ट्रेट लाइन। अब देखो सेवंथ, सेवंथ बात कर रहा हूं मैं किसकी, कुछ ऐसे केसेस की, या चलो पहले ट्रिग्नोमेट्रिक ले लो, सेवंथ में ट्रिग्नोमेट्रिक ले लो, ट्रिगोनोमेट्रिक ग्राफ्स। अच्छा ट्रिग्नोमेट्रिक ग्राफ्स में ज्यादातर आपके सिर्फ दो ही होते हैं, क्यों? क्योंकि बाकी जो आप ग्राफ्स देखोगे ना तो ओपन होते हैं, बाउंडेड नहीं आ पाएगा उनसे, तो इसीलिए दो ही आपके ग्राफ पढ़ाए जाते हैं। इसका ए पार्ट ले लो, y इक्वल साइन एक्स, तो साइन एक्स का ग्राफ आपको पता होगा कैसे बनता है, कैसे बनता है, जीरो से शुरू करते हैं और पीरियोडिक ग्राफ होता है, जीरो टू पाई ऐसे चलता जाता है ना। ये साइन एक्स का ग्राफ है, इस पॉइंट को पाई बोलते हैं, और वैल्यू कहाँ से कहाँ तक रेंज करती है, माइनस वन से लेकर वन के बीच में। ये साइन एक्स का ग्राफ है। दूसरा y इक्वल्स कॉस एक्स का ग्राफ। अब y इक्वल कॉस एक्स का ग्राफ कैसे बनता है, अब हमें पता है कॉस जीरो की वैल्यू होती है वन, तो उसका ग्राफ वन से शुरू होता है, बस उसकी यही खास बात है, मतलब बनता है ऐसे ही या पीरियोडिक सा, जैसा साइन एक्स का ग्राफ बन रहा है, बस क्योंकि कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है इसीलिए वो आपका इस तरीके से शुरू होता है, इस पॉइंट को वन बोल देते हैं और ये आपका यहाँ से ही शुरू हो जाता है। क्लियर है? और ये पाई बाई टू होता है, कितना होता है, पाई बाई टू होता है ये, ठीक है। तो अब देखो आपको पता है ये पाई बाई टू है, पाई बाई टू पे वन होती है, so zero pi by two pi, ऐसे ही आप यहाँ पर थ्री पाई बाई टू लिख दोगे, ये टू पाई लिख दोगे, है ना, ऐसे ही चला लेना आप ग्राफ को। अब ये कितना है, जीरो पाई बाई टू, ये पाई हो जाएगा आपका, कॉस पाई माइनस वन होता है, ये कितना, ये आपका थ्री पाई बाई टू हो जाएगा, ये पॉइंट आपका टू पाई हो जाएगा। तो मैंने टू पाई तक बना लिया, बाकी आप चला लेना। तो ये ट्रिगोनोमेट्रिक ग्राफ्स हो गए। अभी स्क्रीनशॉट मत लेना, इसके साथ साथ एक बेसिक ग्राफ है जो कि बहुत यूज होता है, y इक्वल्स एक्स क्यूब का ग्राफ, y इक्वल्स एक्स क्यूब का ग्राफ, ये भी बहुत ज्यादा यूज होता है। तो इसका ग्राफ देखो बना देता हूं मैं आपके लिए, कैसा बनता है। इसका ग्राफ बनता है कुछ इस तरीके से, ए इस तरीके से, ठीक है, ध्यान रखना। बाकी इसको अगर आप पॉइंट प्लॉट कर करके प्लॉट करोगे तो हो जाएगा ये ग्राफ, बट उसमें कर्वी कैसे आएगा उसमें थोड़ी दिक्कत आई थी कई बच्चों को, तो इसीलिए क्या करना, सिर्फ याद रख लेना इसको, क्या करना, याद ही रख लेना कि भाई y इक्वल एक्स क्यूब का ग्राफ कैसा बनता है, सांप जैसा, यहाँ से यूं जाता है, यहाँ से यूं जाता है, ठीक है। सो अब इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, अब इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। So y equals x cube का ग्राफ ध्यान रखना, y equals sin x, y equals cos x। Modulus खत्म हो गया, आ, सारे ग्राफ खत्म हो गए हमारे। तो कर्व स्केचिंग का पार्ट इतना ही है, कर्व स्केचिंग का पार्ट इतना ही है। सो जो हमारा मेन पार्ट है चैप्टर का, मतलब हमें करना क्या है, चलो तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लिया बच्चों, फटाफट बताओ, पहले स्क्रीनशॉट ले लिया बेटा,
Yes sir.
Priya done, प्रिया?
Yes sir.
चलो अब देखो बच्चों आपको क्या करना है, आपको एनसीईआरटी की बुक उठानी है, ध्यान से देखना, बहुत ही काम का होमवर्क है, ठीक है, बहुत फायदा होगा आपको। आपको होमवर्क में क्या करना है, एक छोटी सी एक्सरसाइज करना, इतना इस, इस पे पहले बताऊं तो सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आता है आपके बोर्ड एग्जाम में, तो छह नंबर पूरे पक्के कर लो इसको, और एक दो बारी प्रैक्टिस करनी होती है, ज्यादा करनी भी नहीं होती इसकी। तो सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आता है इसमें। क्या करना है आपने, आपने बच्चों सिर्फ कर्व स्केच करनी है। किसकी कर्व स्केच करनी है? कर्व स्केच करनी है ऑल क्वेश्चंस की। सीधा जाओ, कर्व बनाओ अलग अलग। जैसे अगर उसमें एक ही क्वेश्चन में बोला ना y equal to x square भी बना दो, y equal x भी बना दो, तो आप उसमें दोनों कर्व एक साथ मत बनाना, अलग अलग बनाओ। Y इक्वल एक्स स्क्वायर भी अलग बनाओ, y इक्वल एक्स भी अलग बनाओ। तो मतलब क्वेश्चन पिक करो एनसीईआरटी से और जा जाके कर्व बनानी शुरू कर दो। सारी पूरी चैप्टर जितनी भी दे रखी है आपको उनकी कर्व बनानी है आपकी। बाकी लीनियर इनइक्वालिटी, या तो एक काम करो बच्चों, ज्वाइन करो आप लोग, रिज्वाइन करो। लीनियर इनइक्वालिटी पढ़ने का मन है?
No sir.
नहीं है? चलो तो ठीक है बेटा, कोई बात नहीं, फिर तो इतना ही रखते हैं फिर आज के लिए। आ, सो बाकी कर्व स्केच आप लोग ड्रॉ कर, कर्व स्केचिंग कर लेना, फिर नेक्स्ट क्लास में आगे कंटिन्यू कर लूंगा, ठीक है। यहां तक तो क्लियर है ना? यहां तक क्लियर है बेटा?
Yes sir.
चलो ठीक है,
Yes sir.
ठीक है, ठीक है बेटा, कोई बात नहीं। चलो तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। होमवर्क में आप इसकी कर्व स्केचिंग ट्राई करना, जो भी डाउट्स होंगे वो नेक्स्ट क्लास में पूछना, ठीक है। चलो ओके बेटा, बाय बाय।